हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम कई दिनों के बाद आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं। इस समय टाइम नहीं मिल रहा है, घर पे बहुत ज़्यादा काम चल रहा है, इसलिए हमको बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा है कि हम आपके लिए वीडियो शूट करें। आज हम आए हैं अपनी ननद के यहाँ, उनके गांव जा रहे हैं, गोद भराई है दोस्तों, तो हम गोद भराई में जा रहे हैं। तो हमने यहीं का वीडियो शूट किया है क्योंकि इस टाइम हम बिल्कुल भी वीडियो नहीं बना पा रहे हैं और आए थे तो हमने सोचा थोड़ा सा शूट कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी ननद का गांव आ चुका है और हम लोग आए हैं यहाँ गोद भराई में, बिटिया की गोद भराई है तो उसी में हम सब लोग आए हैं। यहाँ पर देखे हैं तो ये सभी लोग तैयारी में लगे हुए हैं। अभी सुनने में आया है कि गोद भराई वाले अभी नहीं आए हैं, तो यहाँ पे सब बच्चे और बड़े सभी तैयार हो रहे हैं। वो ननंद हमारी हैं जो पीछे तैयारी कर रही हैं। सब लोग बैठे हुए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मेहमान भी आ चुके हैं। धीरे-धीरे जो बाकी बचे हैं वो भी आ जाएंगे क्योंकि यहाँ पर बेटी की गोद भराई है तो लड़के वाले आएंगे गोद भराई करने के लिए। और ये ननद का रूम है जहाँ पे हम आए हुए हैं। और ये देखिए डेकोरेशन है जो कि बाहर का है, इनके घर के बाहर जो भी मैट वगैरह पड़ी हैं, चेयर वगैरह पड़ी हुई हैं, तो आप लोग देख सकते हैं। और बच्चे भी खेल रहे हैं, पूरा सिस्टम तैयार है, लेकिन अभी तक वो लोग आए नहीं हैं। सभी लोग वेट कर रहे हैं उनके आने का और थोड़ी देर में वो लोग आ जाएंगे। बच्चों की मस्ती है, बच्चे पूरी तरह से मस्ती कर रहे हैं। हम थोड़ा सा छत पे भी दिखा देते हैं दोस्तों, क्योंकि छत पे ही सारा अरेंजमेंट किया गया है। यहीं पर engagement होनी है तो इनका स्टेज वगैरह पूरा अच्छे से बन चुका है। यहाँ पे कोई भी नहीं है, दोपहर का समय है और गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। दोपहर में ये लोग पूरा सजा दिए हैं छत पे और ये शाम को यहीं पर कार्यक्रम होना है दोस्तों। तो अभी हम आए हैं ऊपर, दोपहर में धूप बहुत तेज़ है। ये हम ढाई बजे के करीब छत पे हैं और ढाई बजे हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं यहाँ का, क्योंकि हमको बताया गया था कि ये लोग ग्यारह बजे आ जाएंगे, लेकिन अभी तक ये लोग नहीं आए हैं। ढाई बज चुके हैं, अभी तक ये लोग नहीं पहुँचे हैं और हम बारह बजे आ गए थे अपनी ननद के घर पे। और यहाँ सब लोग अपने अपने मेकअप में लगे हुए हैं। हमारे बच्चे नहीं गए थे, वो दोनों स्कूल गए थे, तो हम हस्बैंड वाइफ आए हैं, आयुष्मान आए हुए हैं हमारे साथ और ये सारी तैयारियां चल रही हैं। अब देख सकते हैं आप लोग कि वो लोग आ चुके हैं और सबका नाश्ता हो रहा है। ये सभी महिलाएं बैठी हुई हैं। ये गांव का वीडियो है दोस्तों। ये हम ननंद जो हैं वो गांव में रहती हैं, तो ये पूरे गांव के हिसाब से इनका डेकोरेशन भी है और गांव के हिसाब से पूरा अरेंजमेंट भी हुआ है।
सारे लोग आ चुके हैं और ये सभी लोग नाश्ता कर रहे हैं। आते ही इन लोगों ने नाश्ता शुरू कर दिया है दोस्तों। उसके बाद ही आगे के कार्यक्रम होंगे, जो भी गोद भराई का कार्यक्रम होगा वो बाद में होगा, अभी सिर्फ इनका नाश्ता होगा। नाश्ता वास्ता करने में इनको एक घंटा तो लग ही गया है दोस्तों। करते करते पूरा दिन इसी में हो जाएगा हमें लग रहा है, क्योंकि हमको पता चला था कि चार बजे तक फुर्सत हो जाएगी, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ है। छत पे ज़्यादा जगह नहीं है, थोड़ी जगह की कमी है। तो देखिए ये गोद कोछा भर दिया गया है। ये जो लड़की आ रही है आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, यही इन्हीं की गोद भराई थी और गोद भराई की रस्में हो चुकी हैं सारी, क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी। हम पूरा वीडियो आपके लिए नहीं बना पाए हैं, एक एक हमने शॉट नहीं लिया है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेहमान थे, भीड़ बहुत ज़्यादा थी और छत पे थोड़ा जगह कम है, इसलिए हमने पूरा वीडियो नहीं बनाया है। जहाँ जहाँ पे थोड़ा हमें सही लगा है वहीं वहीं का हमने शूट किया है। अब ये जा रही हैं अपना कोछा खाली करने, क्योंकि ये जो कोछा होता है ये पूरा देवताओं के, जो हमारे घर के भगवान होते हैं, उन्हीं के सामने इसको खाली किया जाता है। तो ये अपना कोछा खाली करके आएंगी तो रिंग सेरेमनी होगी, एक दूसरे को ये लोग अंगूठी पहनाएंगे और ये रस्म बहुत अच्छी रस्म होती है हम लोगों के यहाँ। इस तरह से जब अंगूठियाँ एक दूसरे को पहनाई जाती हैं तो दोस्तों देखकर भी बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए अंगूठियाँ आ चुकी हैं और ये अंगूठी दूल्हा दुल्हन एक दूसरे को पहनाएंगे। आजकल शहर हो या गांव हो, हर जगह पर रिंग सेरेमनी बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है। पहले गांव में ऐसा नहीं था, सिर्फ शहरों में ही ज़्यादा धूम देखने को मिलती थी, लेकिन आज के समय में चाहे शहर हो चाहे गांव हो, सब जगह बराबर है, हर कोई इंजॉयमेंट बराबर करता है। अब सभी लोग पढ़े लिखे हो चुके हैं और सभी लोग अच्छे से ही हर फंक्शन को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये गांव की engagement है दोस्तों और बिल्कुल भी यहाँ पता नहीं चल रहा है कि ये गांव है और यहाँ के लोग गांव के रहने वाले हैं। बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से इन लोगों ने किया, मुझे बहुत अच्छा लगा देख के। और ये लड़की लड़के हैं, बहुत बढ़िया जोड़ी भी मुझे लग रही है। आप लोगों को दूल्हा दुल्हन की जोड़ी कैसी लग रही है मुझे ज़रूर बताना दोस्तों। अभी इनकी शादी लगभग दिसंबर में जाएगी, अभी तो इनकी शादी नहीं होनी है, अभी engagement हो चुकी है और जो बीच के छोटी मोटी रस्में होंगी वो सारी पूरी की जाएंगी और उसके बाद दिसंबर के महीने में इन लोगों की शादी भी हो जाएगी। और ये देखिए अंगूठी पहना दी गई है दूल्हा ने दुल्हन को और दूल्हे ने दुल्हन को, दोनों ने एक दूसरे को अंगूठी पहना दी है। और ये कैमरामैन अपना वीडियो शूटिंग करा रहे हैं, उनको जो पोस्ट चाहिए है वो पोस्ट बनवा रहे हैं। और इस तरह से गोद भराई हुई है, सब लोग बड़ी मस्ती कर रहे हैं, सब लोग खूब हंस हंसा रहे हैं एक दूसरे को, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
इस टाइम धूप भी नहीं हो रही है, शाम के चार बज गए हैं। तो चार बजे छत पे बहुत अच्छा मौसम बन गया है, ठंडा ठंडा सा मौसम है। अब ये लड़की ने रसगुल्ला खिला दिया है, मुंह मीठा करवा दिया है लड़के का। तो अब लड़के का नंबर आएगा, वो भी लड़की का मुंह मीठा कराएंगे। आजकल की लड़कियां मीठा खाने से बहुत ज़्यादा कतराती हैं, उनको मीठा खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लेकिन इस तरह का जब कोई कार्यक्रम होता है, गोद भराई होती है या engagement रिंग सेरेमनी होती है तो मीठा तो खाना ही पड़ता है। लेकिन दुल्हन का यहाँ पर बिल्कुल भी मूड नहीं है मीठा खाने का। वो अंदर अंदर इशारों में बोल रही हैं कि हमको मीठा नहीं खाना है, लेकिन दूल्हे राजा हैं जो मान नहीं रहे हैं और ये मीठा ज़रूर खिलाएंगे क्योंकि ये एक रस्म होती है और इस रस्म को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो दुल्हन का बिल्कुल भी मन नहीं है कि वो रसगुल्ला खाएंगी, लेकिन ये ज़बरदस्ती इनको रसगुल्ला खिलाया जा रहा है और इनको खाना भी पड़ रहा है दोस्तों, क्योंकि ये शादी शादी का रसगुल्ला है, इसको तो खाना ही होता है। आप लोगों ने देखा कि दूल्हा दुल्हन ने एक दूसरे को रसगुल्ला खिला दिया, मुंह भी मीठा करवा दिया है। बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आके। ये सेरेमनी, रिंग सेरेमनी जो थी, ये जो फंक्शन था, इसमें सभी लोगों ने खूब एंजॉय किया, बच्चों ने भी खूब एंजॉय किया है और सारा कार्यक्रम हो गया है। अब हम सब लोग फ्री होकर बैठे हुए हैं, तो बच्चे अपनी मस्ती में लगे हुए हैं। जो भी फूल बचे थे वो सब हम लोगों के ऊपर बच्चे डाल रहे हैं और बच्चों को देख करके हमको भी बड़ा आनंद आ रहा है। तो हमने इसीलिए आप सभी को ये वीडियो दिखाई है दोस्तों। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.